नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आरपी। स्वागत है आपका IndiaSpecial में। दोस्तों, आज बात करने वाला हूं कैलाश पर्वत के रहस्य के बारे में कि आखिर अभी तक कोई इंसान क्यों नहीं चढ़ सका कैलाश पर्वत पर। हिंदू धर्म में कैलाश मानसरोवर यात्रा का बेहद खास महत्व है। कैलाश मानसरोवर को भगवान शिव का निवास स्थल माना जाता है। इसके अलावा कैलाश पर्वत दुनिया का सबसे अद्भुत पर्वत माना जाता है। आपको बता दें कि कैलाश मानसरोवर यात्रा पर गए सभी श्रद्धालु से ही कैलाश पर्वत के चरण छूते हैं। माना जाता है कि जो कैलाश पर्वत आकर शिव के दर्शन करता है उसे उसके लिए मोक्ष का रास्ता खुल जाता है। कैलाश पर्वत की ऊंचाई छियासठ सौ मीटर से अधिक है, जो दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत माउंट एवरेस्ट से लगभग बाईस सौ मीटर कम है। इसके बावजूद माउंट एवरेस्ट पर अब तक सात हजार से अधिक बार चढ़ाई कर चुके हैं, लेकिन कैलाश पर्वत पर अभी तक कोई नहीं चढ़ सका है। कैलाश पर्वत अभी भी अजेय है, यानी तमाम कोशिशों के बावजूद अभी तक कोई भी कैलाश पर्वत पर चढ़ नहीं सका। आपको बता दें कि कैलाश पर्वत और कैलाश क्षेत्र पर दुनिया भर के वैज्ञानिक वैज्ञानिकों ने रिसर्च की है। इस पर रिसर्च करने वाले हुरत लीच ने कैलाश पर्वत पर चढ़ने को असंभव बताया है। इसके अलावा एक दूसरे पर्वतारोही कर्नल आर सी विल्सन ने बताया कि जैसे ही मुझे लगा कि मैं एक सीधे रास्ते से कैलाश पर्वत के शिखर पर चढ़ सकता हूं, भयानक बर्फबारी ने मेरा रास्ता रोक दिया और चढ़ाई को असंभव बना दिया। कई पर्वतारोहियों का दावा है कि कैलाश पर्वत पर चढ़ना असंभव है। रूस के एक पर्वतारोही सर्गे सियास्टकोव ने बताया कि मैं पर्वत पर चढ़ चुका था और पर्वत के पास पहुंच चुका था, तो मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा और मैं उस पर्वत के बिल्कुल सामने था जिस पर आज तक कोई इंसान चढ़ नहीं सका। अचानक मुझे बहुत कमजोरी महसूस होने लगी और मन में ख्याल आने लगा कि मुझे यहीं से वापस लौट जाना चाहिए। उसके बाद मैं धीरे-धीरे नीचे आया और मन हल्का हो गया। आपको बता दें कि कैलाश पर्वत पर चढ़ने की आखिरी कोशिश कुछ वर्ष पहले हुई थी, जब चीन ने स्पेस की एक टीम को कैलाश पर्वत पर चढ़ने की अनुमति दी थी। दुनिया भर के लोगों का मानना है कि कैलाश पर्वत एक पवित्र स्थल है, इसलिए इस पर कोई नहीं चढ़ सकता। कितनी भी कोशिश करे कोई चढ़ ही नहीं सकता। जिसके बाद कैलाश पर्वत की चढ़ाई पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है। आपको बता दें कि कैलाश पर्वत का महत्व इसकी ऊंचाई की वजह से नहीं है, बल्कि इसके विशेष आकार की वजह से है। माना जाता है कि कैलाश पर्वत आकार चौमुखी दिशा बताने वाले कंपास की तरह कैलाश पर्वत को धरती का केंद्र माना जाता है। दरअसल रूस के वैज्ञानिक की स्टडी के मुताबिक कैलाश पर्वत निर्मित पिरामिड हो सकता है, जिसकी निर्माण किसी दिव्य शक्ति वाले व्यक्ति ने किया है, यानी किसी सामान्य व्यक्ति ने इसका निर्माण नहीं किया है।
इसके अलावा एक दूसरी स्टडी के मुताबिक कैलाश पर्वत ही एक्सिस मुंडी है, जिसके कॉस्मिक एक्सिस, वर्ल्ड एक्सिस या वर्ल्ड पिलर कहा जाता है। आपको बता दें कि एक्सिस मुंडी लैटिन शब्द है जिसका मतलब ब्रह्मांड का केंद्र होता है। इसके अलावा अलग-अलग धर्म के लोग अलग-अलग जगहों को धरती का केंद्र बताते हैं। कैलाश पर्वत को धरती का केंद्र मानने की कई वजह हैं। माना जाता है कि कैलाश पर्वत में पृथ्वी का भौगोलिक केंद्र है। यहाँ आसमान और धरती का मिलन होता है। तीसरा, यहाँ चारों दिशाओं का केंद्र बिंदु है। चौथा, ईश्वर और उनकी बनाई सृष्टि के बीच से बीच का केंद्र बिंदु होना है। माना जाता है कि जब कैलाश पर्वत की बर्फ पिघलती है तो आसपास के क्षेत्र में डमरू की आवाज सुनाई देती है। ये भी माना जाता है कि कैलाश पर्वत पर साक्षात शिव मौजूद हैं। कैलाश पर्वत के दक्षिण में सूर्य जैसी संरचना वाला ब्रह्मा ताल है, जिसके दर्शन करने करने से दुनिया भर के श्रद्धालु यहाँ आते हैं। वहीं इसके एक कुछ किलोमीटर की दूरी पर एक राक्षस ताल है जहाँ कोई नहीं जाता। ब्रह्मा ताल का पानी पूरी तरह से मीठा है, जबकि राक्षस ताल का पानी खारा है। यही वजह है कि यह जीव जंतु भी यहाँ दिखाई नहीं देता। माना जाता है कि ब्रह्मताल सकारात्मक ऊर्जा का केंद्र है, जबकि राक्षस ताल नकारात्मक ऊर्जा ऊर्जा का केंद्र है। हिंदू धर्म के अलावा कई धर्मों के लोग कैलाश पर्वत का खास महत्व माना जाता है, यानी दूसरे धर्मों में भी कैलाश पर्वत का महत्व बताया जाता है। माना जाता है कैलाश पर्वत एक तरह स्फटिक, दूसरी तरफ माणिक और तीसरी तरफ सोना और चौथी तरफ नीलम से बना हुआ है। कहा जाता है कि कैलाश पर्वत छह पर्वत श्रृंखलाओं के बीच कमल के फूल जैसा दिखता है, लेकिन अभी भी रहस्य बना हुआ है कि आखिर अभी तक कोई वैज्ञानिक ये क्यों नहीं बताया पा, बता पाया कि कैलाश पर्वत पर क्यों नहीं चढ़ा जा सकता। सभी वैज्ञानिक ये बताते कैलाश पर्वत पर अभी तक कोई वैज्ञानिक नहीं चढ़ सका है, कोई वैज्ञानिक अभी तक चढ़ने में सफल नहीं हो पाया है। यही कारण है कि भगवान शिव के रहस्यों को अभी तक कोई जान नहीं सका है कि आखिर उस पर्वत पर ऐसा क्या है जिसकी वजह से लोग नहीं जा पाते। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। आज के लिए इतना ही। मुलाकात जल्द होगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।